इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Edyra Tablet एक पोषण पूरक है जिसका उपयोग मुख्य रूप से पोषण संबंधी कमियों के लिए किया जाता है। यह विटामिन की कमी के कारण होने वाली विभिन्न स्थितियों के लिए प्रभावी है, जैसे कि विटामिन बी छह और बी बारह की कमी, मधुमेह न्यूरोपैथी यानी कि मधुमेह के कारण तंत्रिका क्षति और परिधीय न्यूरोपैथी यानी कि हाथों और पैरों में तंत्रिका क्षति। ये तंत्रिकाओं तक आवश्यक पोषक तत्व पहुंचाने में मदद करता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो कोशिका क्षति को रोकते हैं और शरीर में विटामिन के स्तर को बहाल करते हैं। यह न्यूरोपैथी में दर्द और सुन्नता को भी कम करता है। ये प्रोटीन, वसा और कार्बोहाइड्रेट चयापचय और लाल रक्त कोशिकाओं और न्यूरोट्रांसमीटर के निर्माण में मदद करता है। ये कोशिका गुणन, रक्त निर्माण और प्रोटीन संश्लेषण जैसे शरीर के कार्यों को विनियमित करने में भी मदद करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, मिथाइलकोबालामिन यानी कि मेकोबालामिन विटामिन बी बारह का एक रूप शरीर के कार्यों को नियंत्रित करता है, जैसे कोशिका गुणन, रक्त निर्माण और प्रोटीन संश्लेषण। दो, फोलिक एसिड विटामिन बी का एक रूप है जो लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और पूरे शरीर में ऑक्सीजन ले जाता है। तीन, पायरिडॉक्सिन यानी कि विटामिन बी छह एक पानी में घुलनशील विटामिन है जो प्रोटीन, वसा और कार्बोहाइड्रेट चयापचय में शामिल होता है। चार, बेनफोटियामाइन विटामिन बी एक या थायमिन का सिंथेटिक रूप तंत्रिकाओं को आवश्यक पोषक तत्व पहुंचाने में मदद करता है। पाँच, विटामिन डी तीन इसका उपयोग विटामिन डी के निम्न स्तर को रोकने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग खराब पैराथायरॉयड फंक्शन के लिए किया जाता है। इसका उपयोग क्रोनिक रीनल फेलियर के लिए डायलिसिस से गुजर रहे रोगियों में कम कैल्शियम के स्तर को प्रबंधित करने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग गुर्दे की अस्थि दुष्पोषण, उच्च फॉस्फेट स्तर और रिकेट्स के लिए भी किया जाता है। छह, इकोसापेंटेनोइक एसिड और डोकोसाहेक्सेनोइक एसिड समग्र मस्तिष्क स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में मदद करते हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।